बस से बच्चे होंगे जिनको लगता है कि बस कहीं भी मिल जाए मैं नौकरी कर लूँगा तो आपके लिए यहाँ पर सुनहरा आउसर है मैं आपको सब कुछ बताऊंगा किस गुरूप से आप फॉर्म भरे जो नौकरी निश्चित तोर पर आपको मिल जाएगी यह इस वीडियो में मैं पूरा डिसकस करने वाला हूँ पूरी अथंटिक पूरी की पूरी रिपोर्ट आपके सामने रखूंगा लेकिन सबसे पहले मैं उन सवालों के भी एंसर देना चाहता हूँ इसमें जो बच्चों के दौरा काफी पूछे जा रहे हैं और यह देखिए आप लगभग कई बच्चे हैं जो कॉमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर सबकी अलग-अलग क्वेश्चन है वो सारा जैसे सर जी डीवी में पॉलिस वेरिफिकेशन मांगेगा आई टी आई लगेगा क्या दोनों फॉर्म साथ में भर सकते हैं यह लगभग कई क्वेश्चन है जो आप कॉमेंट कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं पूरा इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं रहेगा इस भरती से इस भरती के जो भी आपको परिसान कर रहे हैं वो सारे के सारे इस question के बाद आपके clear हो जाएंगे इस वीडियो के बाद सारा doubt खतम ठीक है तो चलिए मैं आपको सारी चीजे बता देता हूँ लगभग यह important question है जो आपने पूछा है comment box में यह important question है जिसको हमने लिख लिया है ठीक है और इसके बाद आप देख सकतो यह भी कुछ important question है और इसके बाद सबसे ज़्यादा जरूरी जो चीज है वो इसमें हम बात करेंगे इसी वीडियो में कि यह जो group है एक group का मसला क्या है आप form भरें तो किस group से भरें यह भी यहाँ बात आपको बताएंगे इसमें ठीक है और एक group का जो जैसे SR है इसका full form क्या है यह कौन से जोन है लगभग कितने जोन है यहाँ पर देख लू एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चुदा पंदरा 16 17 कुछ जोन है उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे और इस वीडियो में किस group की सबसे कम रही है तो आपका mind बिल्कुल clear हो जाएगा किस group से हम form भर ले लेकिन अभी यह कहा नहीं जा सकता है पूरी तरीके से कि किस group में कितनी vacancy आ रही है कितनी vacancy नहीं आ रही है वह ह कि भी detail में जानकारी देंगे यह हमारा बैच है दो बैच है इसमें एक SI के लिए एक constable के लिए है constable का जो बैच है वह आप constable की ही तयारी कर रहे हो तभी लेकिन अगर आप constable और SI दोनों की तयारी करना चाहते हो तो केवल एक batch SI वाला ही batch लेना ठीक है इससे दोनों की तय कि तयारी हो जाएगी इससे केवल constable की तयारी होगी ठीक है फीस में अगर आप देखोगे तो यह पांसओ साट और यह चैसो तो बढ़ा नॉमिनल बढ़ा है ठीक है और मैं सब कुछ बताऊंगा क्यों बढ़ा है किस वज़ा से बढ़ा है और इसमें डिटेल क्या-क्या र सब्सक्ика होनी तो क्या रहेगी तो आप diferencia के लिए constable के लिएfNG 18 से चालू हो जाती है तो मैं यह चीज आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ एक इंपोड है अगर आप remarkable का da अगर SI के लिए हो तो आपकी उम्र 20 साल होनी चाहिए ठीक है कितनी होनी चाहिए 20 साल तो अधिकतम उम्र क्या है तो हम यहाँ पर discuss कर लेते हैं अधिकतम उम्र SI की और कॉंस्टेबल की, दोनों की बराबर है, अधिकतम मतलब कितने हम उमर के बड़े हो जाएं कि फॉम भर लें, जहाँ न, अधिकतम उमर, चलो, जनरल की उमर क्या होनी चाहिए, तो आपको जनरल की उमर, ऐसे तो फॉम भर सकते हो, जनरल, आप जनरल कैटेगरी से हो, तो आप 28 साल के अगर हो, तो फॉम भर सकते हो, क्लियर है, दूसरी चीज, OBC की उमर में हो, अगर OBC हो, तो OBC 28 साल तक होते भई, OBC क्या होते, 28 साल तक आप OBC में तो फॉम भर सकते हैं, लेकिन कि तीन साल का इसमें भी कोवीड का रिलेक्स्टेशन मिला है एज में तो आप कितने साल के हो गए भाई थर्टीवन 31 साल अगर आप 31 साल के हो ठीक कॉंस्टेबल है तो आप इसको जोड़ सकतो कॉंस्टेबल के लिए अपलाई करना है तो 18 से 31 एसाई के लिए तो 20 से 31 ठीक है जनरल कोंस्टेबल के लिए 18 से 28 और एसाई के लिए जनरल 20 से 28 ठीक है सारी बात क्लियर हो रही है ना चलो SCHT है तो इनको 5 साल का छूट मिलता है 25 में तो 30 साल तो इनको मिलता ही थे लेकिन 3 साल का एक्ष्ट्रा रिलेक्षेशन मिला हुआ है एज में तो 33 हो गया 33 हो गया तो अब यह चीज समझ लो यहाँ पर 33 साल SCHT के लिए 33 साल तक अगर हो रहे हो तो छूट मिल जाएगी अब फीमेल के लिए अब आपको बता दे फीमेल के लिए जो जनरल फीमेल है तो उनको 28 वही चीज OBC में है अगर फीमेल है तो 31, ST में फीमेल है तो 33 यह आपका बिल्कुल उसी कैटेगरी फीमेल का कोई अलग से कुछ एज के लिए नहीं बनाया गया है तो आप जनरल के एज से आपको फाइट करना है OBC कैटेगरी से है तो OBC से आपको एज देखनी है और SC, ST कैटेगरी से है तो आपको SC, ST ते देखनी है कि कितनी उमर हमारे लिए पर्याप्त है 33 साल और ये ये नियूनतम उमर हमने बता दिया कॉंस्टिवल के लिए ठारा से है और SI के लिए 20 से है अब ये चीजे कुछ रह क्या था एक क्वेश्चन वो मैं आपको बता दू यहां पर साध कुछ यहां पर क्वेश्चन था चलो मैं एक क्वेश्चन मिलेगा तो मैं बता दूँगा ये देखो सर जी मेरी एज जुलाई में 33 होगी OBC से हूँ क्या फिल कर सकती हूँ female तो ये क्वेश्चन रहते हैं हा ना तो इनके लिए हम बता दे कि बेटा आप अगर फीमेल हैं तब तो जनरल OBC और SCST से आप एज देख लो लेकिन अगर विडो है ठीक है विडो विद्वा है डिवॉश्ड वुमेन है यानि आपका डिवॉस हुआ है या वुमेन जुडिसली सेप्रेटेड आप कोड की साधी आपने कर ली है ठीक है ऐसा होता है तो आप अगर जनरल में हो तो दो साल का एक्स्ट्रा आपको छुट मिलेगा दो साल का एक्स्ट्रा छुट मिलेगा यानि 28 में दो 30 साल जनरल के लिए 30 साल हो जाएगी OBC के लिए अगर आप OBC कटेगरी में आती है डाइवोर्स हुआ है आपका या विडो है ठीक है तो 31 में दो जोड लो तो 33 और SCST में है तो 35 ठीक है यह चीज हो गई और इसमें देखो यहाँ पर सब कुछ बताया गया है अच्छा यहाँ पर OBC के लिए अलग बताया गया है देखो जनरल के लिए 2 साल की छूट है यानि जनरल के लिए आपको 28 तो 30 और OBC के लिए 5 साल की छूट दी गई अगर आप विडो है या डाइवोर्स हुआ है तो आपको 5 साल की छूट मिलेगी तो 5 जोड दो इसमें 36 साल हो जाएगा और 33 में 7 साल जोड दो तो 40 साल हो एक चार्ट इसका भी स्किन सौट ले लो जो जम्मू कस्मीर में रहते हैं वो इतने हाला की नहीं होंगे अगर आप कहेंगे वीडियो बनाने के लिए तो मैं इसका भी अच्छे से वीडियो बना दूँगा ठीक है अब देखो ये चीज हो गई अब एक तो कुश्चन हमने एज के बारे में क्लियर कर दिया है तो ये इंपोर्टन चीज थी अब दूसरा क्या फिजिकल में ज्यादा लोग होंगे फेल भाया होंगे अगर पिछली भरती को देखें तो तब भी एक बार मैरिट डाउन की गई थी तो इसमें सबसे वड़ा फैक्टर जो है वो फिजि जो फिजिकल मांग रहे हों बड़ा साड़े च्छाय मिनट में शोला सो मीटर की रेस मांग रहे हवा हवाई करने से बात नहीं बनेगी आपको मेहनत करनी पड़ेगी ठीक है और यही कॉंस्टेबल के बात करें तो पांश पैतालिस में मांग रहे लड़कों की यह भी डिस में तो आप 152 सेंटी मेटर होनी चाहिए अब देखो 1600 मीटर की रणिंग की तो मेल में अगर जनरल ओबीसी और सब के लिए है तो पांच मिनट 45 सेकंड इसमें कोई नहीं 5 मिनट 45 सेकंड में सोला सो मिंटर मेल के लिएमिल के लिए जो है ते आफ सो मिंटर की रंशू सेकंडं कें मेल के लिए 8 की लाउंग जम लड़कों के लिए बारा फिटी है लड़कियों के लिए 9 फिट के है नायं लंबी कुछ जिसे कहते हैं लांग गं कousse टेबल के लिए अले की लिए High Jump Constable के लिए देखोगे तो 4 Fit और 4 Fit लड़कों के लिए और 3 Fit और 3 Fit लड़कों के लिए ये Constable के लिए है 4 Fit High Jump मांग रहे हैं Constable में लड़कों के लिए और Constable में High Jump Female के लिए 3 Fit ये पूरा आप इसका स्क्रीन सॉड ले लेना और रही बात यहाँ पर भी कुछ समझ लेते हैं कि यहाँ पर RPF सब इस्पेक्टर की जो है यहाँ पर 452 वेकंसी है यह सब कुछ पता है लेकिन कुछ बच्चे कुश्चन कर रहे थे कि सर कॉंस्टेबल की अगर हमको फॉर्म डालना है तो हमारी हमारी योगिता क्या होगी तो आपको मैं बता दू अगर आप SI बनना चाहते हो तो आपका ग्रेजवेशन होना चाहिए ना कि आपका ग्रेजवेशन चल रहा हो आप ग्रेजवेशन कंप्लीट कर लियो हो और उसमें रिजल्ट में पास हो आप तभी आप SI के लिए form भर सकते हो ठीक है चल रहा है से काम नहीं चलेगा रपी अप कॉंस्टेबल के लिए इन्होंने कहा है तेंथ आपको टेंथ पास होना चाहिए हाई स्कूल अगर आपने पास कर लिया है तो आप इलिजबल हो आरपी अफ कॉंस्टेबल के लिए क्लियर है बहुत अच्छी वेकंसी है तेंथ में तो कई बच्चे पास कर चुके होंगे इसको भरिये ठीक है तो यह चीज हो गई इसमें 4208 पद है यह सारी चीज़े है 18-28 यह सब कुछ हम बता चुके आपको अब चलते हैं यह कोईशन दूसरा कोईशन क्या है दूसरा कोईशन है कौन से ग्रूप से फार्म बरे जिसकी हम बात कर रहे थे जिसकी हम बात कर रहे थे कौन से ग्रूप से फार्म बरे तो ग्रूप बहुत बड़ा फैक्टर है आपकी नौकरी लगवाने में कैसे क्योंकि कहीं न कहीं ग्रूप को अगर आपको भरना है तो पिछली भरती का थोड़ा सा थोड़ा आपको ग्यान होना चाहिए कि पिछली भरतियों में क्या हुआ था क्या चीजे चली थी पिछली भरती में तो कहीं न कहीं हम यहाँ पर ग् C R S E C R और ऐसे करके यह आप चीज देख सकते हो इसकोटने से कोई मतलब नहीं है लेकिन में चीज क्या है आप इसका भी स्क्रीनिशॉट ले लो क्यूंकि C R का मतलब आप यहां नहीं समझ पाओगे तो C R यहां से देख लो ता है ठीक है अब रेल्वे होता है, अब ER किसमे है, तो ER यहां से पता कर लो कि ER कहां पर है, ER है ग्रुप C में, ठीक है, तो यह confirm हो जाएगा कि ABCDEF, जो यहां पर 6 ग्रुप दिख रहे हैं, जिसमें 5 ग्रुप तो जोन को डिवाइड कर रहे हैं, लेकिन जो F ग्रुप है, यह RPSF है, रेल्वे कहीं भी हमको नौकरी मिल जाए, चाहे तो भारत के किसी कोने में मिल जाए, मैं कर लूँगा, मुझे बेरुजगारी हटानी है, ठीक है, अगर यह इच्छा है आपकी, तो आपको नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि मैं आपको सच्चाई से एक रूबरू कराना चाहता हूँ, क्या, यह देखो, ग्रूप E, यह ग्रूप E है वेटा, जिसमें कट आफ जानतो, जनरल की मैं बात कर रहा हूँ बचे, जनरल की कट आफ कितनी गई है, 74.22, अचाहे एक चीज और इसमें सचाई बता दे, भाई, आरपी अफ की वेकंसी में देखने को मिला था, कि OBC कट से ज़्यादा गई थी, जैसे देखो, इसमें 74, इसमें 77 गई है, लेकिन उसे मतलब नहीं, यह पढ़ाई करो, कहीं न कहीं, जो भी आप देख रहे हो, तो ग्रूप E में, यह मैं बात कर रहा हूँ, SI की, 70 कट आफ गई है, 120 नमबर में 74 नमबर की वन लाने थे, आपका यहाँ ग्रूप E में सेलेक्शन हो जाता, ठीक है, यहाँ पर देखो, ग्रूप E में, ग्रूप E में 50 मेरिट गई है, जनरल की लड़कों के लिए, मेल के लिए, और यह कॉंस्टेबल की मैं बात कर रहा कट आफ गई है, अब यह ग्रूप E में कौन सा जोन आता है, तो यह भी समझ लो, यह भी देख लो, यह ग्रूप E में NFR है, कौन सा है, NFR है, यानि इसको कहते है, North Frontier Railway, यहाँ NFR का मतलब है, North East Frontier Railway, जिसको हिंदी में क्या कहते है, उत्तरी पूर्वी सीमान्त रेलवे, उत्तरी पूर्वी सीमान्त रेलवे का मतलब क्या है, ग्रूप E में बात कर रहा हूँ, जिसका मुख्याले कहा है, गुवा हाटी है, तो आप चाहते हो, अगर मेरी जॉब गुवा हाटी के इर्दगर्द लग जाए, आसपास लग जाए, उस छेतर में लग जाए, तो आप भीया, ग्रूप E से भर देना काम हो जाएगा, लेकिन अभी ये भी संभावित नहीं है, ये भी आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि ये सब मैं अंदाजा लगा रहा हूँ, पिछली भरती को देखकर, अब जब जैसे ही भरती आ जाएंगी, पूरा ब्योरा, पूरा बयो कि आपको किस ग्रूप से फॉर्म भरना चाहिए, अभी पिछली भरती को देखें, तो मैं ये क्लियर कर पा रहा हूँ, कि ग्रूप E से फॉर्म भरते, तो आपका सेलेक्शन हो जाता, 42 नमर कौन नहीं ले आता है, 44 नमर कौन नहीं ले आता है, इतना तो पढ़ते ही हम, हन तो ये सारी चीज़े हो गई, अब ये जो ग्रूप E F है, ये RPSF है, रेलवे प्रोटेक्शन स्पेसल फोर्स, उसमें ही अगर हम बात करें, रेलवे प्रोटेक्शन स्पेसल फोर्स की अगर हम बात करें बेटा, तो आप देखो, यहाँ ग्रूप इसमें तो था ही नहीं, यह देखो, इसमें F में है, 89 मेरिट गई थी, OBC की, जरनल की 93 मेरिट गई थी, अच्छी खासी मेरिट है, तो railway protection special force में अगर join करना चाहतो, तो आप इसमें कर लेना, अब कुछ बच्चे जानतों पूछ रहे थे, अब फिर आते हैं अपले question पर, कि form यह तो यह है, कौन से group से form भरें, मैंने इसको बता दिया है कि किस group से form भरो, नौकरी निश्चिती मिल जाएगी आपको, और group के बारे में बता दिया है, उसको detail से एक अलग वीडियो बनाएंगे, उसमें और समझाएंगे, क्या SI और constable दोनों एक साथ भर सकते हैं, यस, यस, लेकिन क्या जरूरी है आपका graduation complete होना चाहिए, अगर आप inter pass है, तो केवल आप 10th pass वाली नौकरी को join कर सकते हैं, यानि constable को, लेकिन आप graduation है, तो आप constable के लिए भी eligible हैं, और SI के लिए eligible हैं, तो अगर graduation है, तो आप दोनों form भर सकते हैं, SI और constable दोनों, clear है, ये भी बात समझ में आ गई होगी, ITI होना जरूरी है बेटा नहीं, ये कोई technical post नहीं है बेटा, इसमें आपको सुरच्छा करनी है, इसमें कुछ बनाना नहीं है कि rail खराब हो गई, तो इसमें आपको कुछ बनाना है, ठीक है, technical post नहीं है, ये है, आपको सुरच्छा करनी है, तो इसमें ITI होना बिल्कुल पॉलिस वैरिफिकेशन किसी भी जॉब में इनके उपर मुकदमा तो नहीं चलेंगे तो 100% आप कोई भी जॉब करोगे सरकारी नौकरी करोगे तो उसमें पॉलिस वैरिफिकेशन जरूर मांगेंगे ठीक है तो इसमें तो भूली जाओ चलो यह चीज हो गई तो यहाँ पर देखो एक कुश्चन हमने लिखा है पॉलिस वैरिफिकेशन लगेगा यस बिलकुल पॉलिस वैरिफिकेशन होगा आई टी आई होना जरूरी है नहीं निगेट्व मार्किंग कितना है वन बाई थ्री का निगेट्व मार्किंग है अगर निगेट्व मार्किंग को हम लोग समझे वन बाई थ्री का निगेट्व मार्किंग का मतलब क्या है अगर तीन question गलत किये और एक सही किये तो बात बराबर बात बराबर ना आपको number मिलेंगे ना number कटेंगे तीन question गलत किये और एक सही कर दिया इसका मतलब यह होता है one by three इसका detail वीडियो बनाएंगे और अभी आपको मैं बता रहा हूँ yes निगेट्व मार्किंग कितना है पहले तो निगेट्व मार्किंग है यस और कितने का है तो one by three का निगेट्व मार्किंग है यह भी आपको question जो doubt था यह भी clear हो गया graduation चल रहा है तो form भर सकते हैं नहीं मैंने आपको बताया था नहीं भर सकतो क्यूं graduation जब तक पास नहीं हो तभी आप graduation चल रहा है तो आप constable का form जरूर भर सकतो क्योंकि constable के लिए eligibility आपका 10th होना चाहिए 10th pass होना चाहिए clear है चलो physical handicap बिलकुल बेटा यह force की job है इसमें physical handicap ह हो तो आप form नहीं भर सकते हो हाना तो यह नहीं होना चाहिए कि आपको rpf में जाना है तो rpf निंज नहीं जा सकते हो railway protection force चलो form कब से भरे जाएंगे तो इसको बहुत से बच्चे कह रहे है क्योंकि यहाँ पर जो job employment new जाई है notification आया है उसमें बता दिया है कि 15 April 2024 से form शुरू होंगे भरना और 14 माई 2024 तक भरे जाएंगे यह भी एक डेट है इसको भी आप इसको लेलो कब से कब तक चलेंगे form भरना तो यह है कुछ बचों ने कहा है कि एज सर कब से count की जाएगी तो बेटा एज आपकी 1 जुलाई 2024 से count की जाएगी इसका मतलब क्या है कि 1 जुलाई 2024 क तो आप 18 साल के हो रहे हो तो form भर सकतो ठीक है 1 जुलाई 2024 से अगर over हो रहे हो तो form नहीं भर सकतो यानि 1 जुलाई 2024 से आपका count किया जाएगा age clear है चलो ease और teeth चेक करें बिल्कुल चेक होंगे भाई force की जाब है आइस तो आइस आखें और दात चेक होंगे की नहीं बिल्कुल चेक होंगे ठीक है तो बिल्कुल भाई railway protection आपको अंधे में थोड़ी नहीं ले लेंगे ठीक है तो चलो ये सारी चीज़ों हो गई अब इस एक साथ भर सकते हैं हां लेकिन graduation आपका होना चाहिए ठीक है सर आपका batch लेने के बाद लेको batch का पूछ लिया बेटा अगर batch का पूछा है तो आपको मैं batch के बारे में बता दू कि कुछ बच्चों ने ये भी question पूछा है सर batch अगर मैंने ले लिया तो किताबों को लेना बैच है दरोगा का अलग बैच है ठीक है सिपाही की जो फीस है वो बेटा 799 है जो coupon आप आर्पी अप 30 लगाओगे तो ये बैच आपको 560 रुपए का पड़ जाएगा SI का जो बैच है वो 999 का है लेकिन ये भी नहीं है आप 699 में ले सकतो अगर आर्पी अप 30 coupon code लगाओगे तो ठीक है ये भी हो गई इसमें क्या का मिलेगा सर printed note मिलेंगे class notes मिलेंगे printed color seat मिलेंगी 20 full mock test मिलेंगे यानि full का मतलब होता है जैसे 120 question का paper देख तो वैसे ही इसमें रीजनिंग 35 की 35 का जीयस 35 का math ये सब कुछ मिलेगा clear है बेटा ये पांच घंटे की live class देंगे live class recorded की बात नहीं कर रहा हूँ पांच घंटे live class आपको पढ़ाएंगे वैदेता क्या होगी sir वैदेता full होगी full का मतलब जब तक exam नहीं होता है किसी कारणवस exam अगर delay भी होता है तो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ना मैं तब तक पढ़ाऊँगा आपको clear है इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि बैच तरफ बंद तो नहीं हो जाएगा दो में नहीं जब तक आप पूरा paper नहीं दे लेते हो तब तक हमारा करतब है हम आपके साथ जुड़े रहेंगे clear paper तक वैदता हमने दी है इसमें और finish team के साथ आपको ये देखो पांचो टीचर हैं पांचो पांडो आपको पढ़ाने वाले हैं अपने अपने विशय में पारंगत हैं औ से सीखो कि क्या पढ़ाते हैं कैसे पढ़ाते हैं सब कुछ आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पर ये सारी चीजों हो गई लेकिन कुछ बच्चे कह रहें सर दोनों बैच लेना नहीं बेटा अगर आप कॉंस्टेबल की तयारी कर रहे हो तो ये वाला बैच ले लेना एसाई सापली केसन ने इस को डाउनलोड कर लो टुरंथ एपली केस्ट है इस ऐपली केस्ट को डाउनलोड करो लो प्ले इस टोर से मिल जाएगा प्ले शत॓र मिल जाएगा fantasy अगर कोई भी दिक्कत आ रहे हैं तो यह नंबर आपको मैंने बता दिया है 7772108 आपका पेमेंट नहीं हो पाया या पेमेंट हो गया आप बैसे नहीं जुड़ पाये हैं यह सब कुछ सारी जानकारी आपको हम बता देंगे लेकिन इससे भी जरूरी चीज़े हैं कुछ और कोईशन है अचा एक चीज़ और हमें एक बच्चा कह रहा था कि सर इस बैस को लेने से मैं क्या किताब जरूरी है लेना हाँ बेटा जरूरी है जैसे मैथ हमने पढ़ा ही आपको मैथ आपका नंबर सिश्टम मैंने कॉंसेट वाइस करा दिया कि इतने टाइप के कोईशन आपको देखने को मिल सकते हैं तो आपने वही टाइप के किताब को जैसे मैं और देखते हैं कौन से क्वेशन है क्या क्या डाउट है अब देखो बच्चा कह रहा है हाँ बैच के बाद बुक भी लेना पड़ेगा इसको मैंने क्लियर कर दिया ले लेना बुक तो आपके पास होगी नहीं तो किसी दोस से मांग लो जो कमप्रीशन की तयारी कर रहा है को पुरानी बुक देगा उससे भी काम चल जाएगा सर फिजिकल में क्या-क्या टेश्ट होता है वो सब कुछ मैंने बता दिया यह वाला तो आपको मैंने बता दिया इसी वीडियो में सर एक ही दिन लॉंग जम बटा हाँ यार कर दस दिन करवाएंगे एक दिन लॉंग जम मतलब ऐसी question पूछते हो मतलब जिसमें हसी आ जाए एक दिन लॉंग जम दूसरे पांचवे दिन का हाई जम करवाएंगे उसी दिन लॉंग जम करवाएंगे उसी दिन हाई जम उसी दिन running यह हो जाएगा दूसरी चीज क्या है सर आर्पीफ SI और आर्पीफ कॉंस्टेबल का बट आर्पीफ SI का भी देने का सोच रहा हूं क्योंकि फिजिकल अच्छा है मेरा अगर फिजिकल अच्छा है और SSE की तयारी कर रहा हो आप तो पेपर को धजियों उड़ा दोगे और फिजिकल अच्छा है तो भाई दोनों आपका तो positive है यहाँ पर मैं सोच रहा था आप अपने कोमेंट किया तो आपका तो सेलेक्शन है यहाँ पर कौन है यह चढधा है चढधा जी क्या कह रहा है यही मैं SSE CGL की तयारी कर रहा हूं देखो आपका अगर फिजिकल अच्छा है और उसके साथ SSE CGL की तयारी कर रहा हो तो study भी अच्छी आपकी तो भाई दोनों स देखो जाके सब कुछ मिल जाएगा जैसे हमने बताया है application खोलना application खोलने के बाद ऊपर ही दिख जाएंगे दोनों बैच एक में Constable लिखा होगा एक में SI लिखा होगा अगर आप SI की तहरी कर रहा हो तो SI से जुड़ जाना बोथ के लिए SI अधियर के आनंद क्या गया रहे हैं सर जी बिये थर्डियर वाले आर्पियर SI में नहीं भर सकते हैं जब तक आप पास नहीं हो तब तक नहीं भर सकतो आप graduation चल रहा है तो form नहीं भर सकतो ध्यान से सुलो अगले कुछ question और है सर जी मेरी एज जुलाई 33 हो गई है एक बैच हिंदी में है हाँ बिटा हिंदी मीडियम का ही बैच है हिंदी मीडियम का बैच है और आपको मैं बता दू हिंदी subject नहीं आ रहा है तीन subject है reasoning math और GS 50 GS reasoning 35 और math 35 चलो सर क्या हम एक साथ दोनों form apply कर सकते हैं प्लीज इसके बारे बताया भाई दोनों form भर सकते हो आप सर् math के लिए eligible हो और graduation के लिए भी सर जी ex-serviceman के लिए physical का एक सर्विसमें के लिए physical का वही क्राइटेरिया होगा जो normal है general के लिए तो वही आराम से manage कर सकते हो कोर्स वीडियो में होता है अगर आप स्कूल में थोड़ी देर के लिए free हैं तो लग रहा है कि आप GS के कुछ question देख सकते हैं तो आराम से खोला GS को complete कर लिया मैं मान के चल रहा हूं कि कहीं न कहीं 200 से 300 lecture है आप स्कूल जा रहे हैं अगर दो-दो lecture complete कर र स्कूल में ही cover कर लिए आके maths और reasoning के लिए घर पे आके साम को समय दे लिया ऐसे करके complete हो जाएगा ठीक है तो यह चीज तो मैं कहा रहा हूं स्कूल में अगर आप पढ़ा रहे हैं तो आपको तो time मिलता ही है थोड़ा rest का time मिलता है उसमें आप लेकिन एक चीज होनी किसी भी YouTube चैनल पर खोल लो ठीक है किसी भी YouTube चैनल को खोल लो और उसमें देख लो कि कैसे यह चीज़े सही हो सकती है अब दूसरी चीज क्या है सर इसमें English के question नहीं आएंगे बिटा नहीं आएंगे English नहीं है इसमें English subject नहीं है तो लगबग जितने comment आया थे आप ऐसा करे अगर कोई और doubt है तो आप और comment करें जो भी comment आएंगे जो relevant comment होंगे कि कहीं ना कहीं इनकी answer देने चाहिए तो हम आपको answer जरूर देंगे और वीडियो को share कर देना इसमें batch के बारे में बताया आपको batch को जल्दी से जल्दी आप ले लो कहीं ना कहीं आपकी फिर पढ़ाई चूटेगी फिर बाद में पश्ता होगे और अभी batch का एक special हम वीडियो लाएंगे जिसमें सारे teacher बताएंगे हमको कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ाएंगे ठीक है बहुत ही विश्वशनी टीम बहुत ही परंगट टीम अपने अपने विशय में मतलब यह समझ लो कि वही question आपको देखने को मिल सकते हैं इतना यह सब कुछ मैं अपने confidence से इसलिए बोल रहा हूं कि मुझे पता है ठीक है तो चलिए वीडियो अच्छा लगया तो उन तक जरूर पहुंचाईएगा जो इसकी तयारी करने की सोच रहे हैं जय हिन जय भारत वंदे मात्र में इंकलाब जिन्दा बाद भारत माता की जय